Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, आज की इस UGC NET सेट की स्पेशल क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों। जो भी वर्तमान में आने वाली UGC एनटीए NET exam या किसी भी स्टेट का सेट एग्जाम या फिर राजस्थान कॉलेज librarian या फिर एमपीपीएससी की तैयारी करने वाले उन तमाम विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आप जल्द जो है आने वाली कोई भी वैकेंसी में आप एक librarian बने और इस बेरोजगारी से मुक्ति प्राप्त करें दोस्तों। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले हमारे इस चैनल को, हमारे इस क्लास को लाइक कीजिए, एक पॉजिटिव कमेंट जरूर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आने वाले समय में और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हम आपके साथ शेयर करते शेयर करते हैं दोस्तों। आज की जो ये UGC एनटीए NET की जो एक स्पेशल क्लास है और इस क्लास का नाम है दोस्तों ईयर बुक। क्या है दोस्तों? Year book. Year book को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? वार्षिकी। क्या कहते हैं दोस्तों? वार्षिकी कहते हैं। अब ईयर बुक क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, इसको बिल्कुल हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं उन सभी विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं एक पेन और अपना रजिस्टर उठा लीजिए दोस्तों। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, मैं उनसे एक बार और विनम्र निवेदन करना चाहता हूं कि आप अपना पेन और रजिस्टर उठा लीजिए और मेरे साथ साथ आप अपने रजिस्टर में इस टॉपिक को लिखिए। आप जब इस टॉपिक को आप अपने रजिस्टर में नोट्स बनाने बनाकर लिखोगे और उसके बाद इस टॉपिक के बाद जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगा जो ऑलरेडी UGC NET सेट और भी कॉम्पिटिशन एग्जाम में आए हुए हैं, तब आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ ये मेरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो मेरे साथ साथ नोट्स जरूर बनाए दोस्तों। आइए सबसे पहले जो भी विद्यार्थी जो नए हैं हमारे इस चैनल पर, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो विद्यार्थी अभी तक हमारे इस टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं और हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है OSI for library science, तो आप जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, आप हमारे इस चैनल से जरूर जुड़ जाएगा। ये भारत का सबसे बड़ा library science का टेलीग्राम चैनल है, इसको जरूर जोड़ लीजिए। और जो विद्यार्थी नए हैं वो आप हमारा ऐप को डाउनलोड कर दीजिए और ऐप के अंदर बहुत सारा फ्री कंटेंट दिया हुआ है। क्या दिया हुआ दोस्तों? ऐप के अंदर बहुत सारा फ्री कंटेंट दिया हुआ है, वो फ्री कंटेंट जरूर देखिए और फिर एनालिसिस कीजिए ताकि आपको पता चले कि भाई हम आपको कितना प्रकार कितना अच्छा कंटेंट देते हैं दोस्तों। जो विद्यार्थी मुझसे बात करना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं दोस्तों।
देखिए दोस्तों, जो भी विद्यार्थी UGC NET या सेट की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं बताना चाहता हूं कि सबसे पहले जो librarian में सफल और असफल जो विद्यार्थी होते हैं, ठीक है ना भाई, लाइब्रेरी librarian बनना हर कोई चाहता है कि ये वर्ल्ड की सबसे बेस्ट जॉब है, ठीक है ना। एक तो नॉन टीचिंग में आती है, एक शांतिपूर्ण जॉब है, और कोई भी व्यक्ति या कोई भी स्टूडेंट चाहता है कि मैं librarian में अपना करियर बनाना चाहता हूँ। लेकिन librarian वही विद्यार्थी बन, बनते हैं जो लगातार मेहनत करते हैं। दोस्तों librarian बनने में सफल और असफल असफल व्यक्ति और असफल असफल सॉरी librarian बनने से पहले जो विद्यार्थी सफल हो जाते हैं और असफल हो जाते हैं, तो सफल और असफल विद्यार्थी में एक ही अंतर होता है। सफल विद्यार्थी वो होते हैं जो जो विद्यार्थी सिलेबस के हिसाब से पढ़ते हैं, और असफल वो विद्यार्थी होते हैं जो सिलेबस के हिसाब से नहीं पढ़ते हैं और अपने हिसाब से ही पढ़ते हैं, जिनको पता ही नहीं होता है कि सिलेबस में कौन सा टॉपिक है और इस टॉपिक से कौन से और भी अन्य टॉपिक जुड़े हुए हैं। इसलिए आप हमेशा ध्यान रखना है कि ये UGC NET का जो सिलेबस है इसका प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रखें। और आज हम जो UGC NET के सिलेबस को तीन यूनिट में बांटा गया है, आज हम तीसरा यूनिट पढ़ रहे हैं दोस्तों। और तीसरा यूनिट में आज हम पढ़ रहे हैं दोस्तों आपका ये टॉपिक है ईयर बुक। कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हैं दोस्तों? ईयर बुक। तो ये ईयर बुक आपके सिलेबस में है, ये यूनिट थर्ड के अंदर है। ईयर बुक के बारे में आज हम एक एक चीज़ डिटेल से पढ़ने वाले हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो आज हमारा जो टॉपिक है UGC NET का, ये यूनिट थर्ड के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ईयर बुक, जिसे हम टेरिटोरियल रिसोर्स, तृतीयक स्रोत भी कहा जाता है दोस्तों। तो सबसे पहले ईयर बुक को शुरू करने से पहले आपके मन में सवाल आता है कि जो ईयर बुक जो टॉपिक है, ठीक है ना, ईयर बुक जिसको हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों, वार्षिकी। क्या कहते हैं दोस्तों? वार्षिकी। तो आपके मन में सवाल ये आएगा कि भाई वार्षिकी है क्या, what is year book, year book क्या होती है? तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि year book is a reference source. ध्यान रखना क्या होती है दोस्तों, year book is a reference source. Reference source को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों, संदर्भ स्रोत कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, संदर्भ स्रोत कहते हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो सबसे पहले सवाल ये है कि ईयर बुक है क्या, तो ध्यान रखना ईयर बुक को ध्यान रखना रेफरेंस सोर्स कहा जाता है, ये संदर्भ स्रोत कहलाता है दोस्तों। अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर रेफरेंस सोर्स क्या होता है, संदर्भ स्रोत क्या होता है? तो संदर्भ स्रोत क्या होता है कि जब किसी, ध्यान रखना, जब किसी विषय पर, जब किसी विशेष विषय पर, ध्यान रखना, जब किसी विशेष विषय पर सामान्य सामान्य तथ्यात्मक, सामान्य तथ्यात्मक सूचना का पता लगाने, तथ्य, जब किसी विशेष विषय पर सामान्य तथ्यात्मक सूचना का पता लगाने, पता लगाने के लिए, पता लगाने के लिए संदर्भ स्रोत का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों? संदर्भ स्रोत का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। अगर हम कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर अगर फैक्चुअल इंफॉर्मेशन अगर आपको प्राप्त करनी है तो ध्यान रखना reference source is used to locate factual information on a particular subject. जब हम किसी विशेष विषय पर सामान्य तथ्यात्मक जानकारी का पता लगाना है तो हम क्या करते हैं दोस्तों, संदर्भ स्रोत का प्रयोग करते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, संदर्भ संदर्भ स्रोत का प्रयोग किया जाता है। अब ध्यान रखना संदर्भ स्रोत में कौन कौन से उदाहरण हैं, ध्यान रखना। तो ध्यान रखना रेफरेंस सोर्स में ध्यान रखना डिक्शनरी, तो ध्यान रखना ये डिक्शनरी जो है, ये डिक्शनरी है, ठीक है ना भाई, इंसाइक्लोपीडिया है, ठीक है ना, ये सब जो है ये ईयर बुक है, ये सब किसके उदाहरण है दोस्तों, संदर्भ सोर्स के उदाहरण है। अलमाक है जिसे हम हिंदी में कहते हैं पंचांग, हैंडबुक है, ठीक है ना, ये सारे जो एग्जाम्पल है वो हमेशा क्या होता है दोस्तों, संदर्भ स्रोत के उदाहरण है दोस्तों। तो संदर्भ स्रोत हमेशा उत्तर देता है, उत्तर क्या देता है भाई, ब्रीफ इंफॉर्मेशन, ब्रीफ इंफॉर्मेशन मतलब संक्षिप्त संक्षिप्त जानकारी देता है किसी भी विषय के बारे में। संदर्भ स्रोत हमेशा ध्यान रखना स्टेटिकल इंफॉर्मेशन, स्टेटिकल इंफॉर्मेशन का मतलब है सांख्यिक जानकारी हमेशा देता है। संदर्भ स्रोत हमेशा फैक्चुअल इंफॉर्मेशन, तथ्यात्मक सूचना देता है, ध्यान रखना। तो कहने का मतलब संदर्भ स्रोत वह पुस्तक है जिसमें हमेशा किसी विशेष क्षेत्र के बारे में या किसी विशेष विषय के बारे में हमेशा वहाँ की जो सूचना है एक तो संक्षिप्त अर्थात ब्रीफ में दी जाती है, या फिर दूसरा कह सकते हैं वहाँ की सूचना स्टेटिकल सांख्यिकी रूप से दी जाती है, और तीसरा हम कह सकते हैं फैक्चुअल तथ्यात्मक सूचना दी जाती है। तो संदर्भ स्रोत वह स्रोत है जिसमें हमेशा किसी क्षेत्र की या किसी विशेष विषय की संक्षिप्त तथ्यात्मक और सांख्यिकी रूप से सूचना दी जाती है, वो क्या कहलाता है दोस्तों, संदर्भ स्रोत कहलाता है दोस्तों। ठीक है, तो आपके सामने ये पता चल गया कि भाई ईयर बुक क्या है। तो ईयर बुक एक संदर्भ स्रोत होता है। क्या होता है दोस्तों, एक ईयर बुक एक संदर्भ स्रोत है, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं ईयर बुक। आज हमारा जो टॉपिक है एक एक चीज इसको डिटेल से पढ़ेंगे, और कई बार ये सवाल हमेशा चाहे कॉलेज librarian हो, चाहे UGC NET सेट हो, और भी अन्य टॉपिक हो, चाहे ईएमआरएस हो, हर कंपटीशन में से एक दो सवाल इसमें से पूछे जाते हैं दोस्तों।
तो ईयर बुक क्या होता है दोस्तों कि सामान्यतः वार्षिकी एक संदर्भ पुस्तक कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? संदर्भ पुस्तक कहलाती है। तो ईयर बुक जो है, ईयर बुक को हम क्या कह सकते हैं? रेफरेंस बुक भी कह सकते हैं दोस्तों। ईयर बुक को हम रेफरेंस बुक भी कहते हैं, जिसमें एक वर्ष में घटित मुख्य घटनाओं, आर्थिक क्षेत्र की प्रगति हो अथवा गिरावट हो, राजनीतिक हो, सामाजिक परिवर्तन हो, सांस्कृतिक गतिविधियां आदि का संक्षिप्त विवरण दिया जाता है। तो ध्यान रखना है वार्षिकी क्या होती है, तो वार्षिकी के अंदर एक साल के अंदर तमाम वो घटना घटित हो चुकी है, चाहे वो राजनीतिक से संबंधित हो, चाहे वो सामाजिक संबंधित हो, चाहे वो आर्थिक आर्थिकी से संबंधित हो, किसी भी क्षेत्र से संबंधित जो सूचना है जिसे हम संक्षिप्त मात्रा में या संक्षिप्त मतलब होता है ब्रीफ में जो सूचना दी जाती है उसे हम क्या कहते हैं, वार्षिकी कहते हैं। इनका विषय क्षेत्र प्रांतीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय हो सकता है। और जो ईयर बुक का जो क्षेत्र है वो प्रांतीय, राष्ट्रीय और क्या हो सकता है भाई, अंतर्राष्ट्रीय हो सकता है। तो वार्षिकी का मतलब होता है कि जिसमें एक वर्ष में, एक वर्ष के अंदर जितनी भी घटनाएं घटी हो, चाहे वो कोई भी क्षेत्र की हो, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो आर्थिक हो, उन तमाम घटनाओं की संक्षिप्त जानकारी जो किसमें दी जाती है भाई, ईयर बुक में दी जाती है दोस्तों। Generally year book is called a reference book, इसको रेफरेंस बुक कहा जाता है, in which a brief description of the main events occurring in a year, progress और decline of economic sector, political, social changes, culture activities etcetera is given. The subject area can be provincial, national और इंटरनेशनल। और इनका क्षेत्र प्रोविंशियल, प्रांतीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हो सकता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग जो है ईयर बुक की परिभाषाएं दी है। तो महत्वपूर्ण जो परिभाषाएं हैं जो परीक्षा में आने योग्य है, वो सबसे पहले परिभाषा दी है विलियम कार्टस के अनुसार। किसने दी है भाई? विलियम कार्टस ने ये परिभाषा दी है। तो क्या कहा उन्होंने विलियम कार्टस ने कि वार्षिकी किसी वर्ष विशेष से संबंधित तथ्यों एवं सांख्यिकी विवरणों का संक्षिप्त कार्य होता है। आगे बात भाई, तो विलियम कार्टस ने क्या कहा कि भाई ईयर बुक जो है ना, एक हमेशा ध्यान रखना, उसमें कोई भी विषय जो है, जो विषय से संबंधित वहां पर जो तथ्यात्मक सूचना है या फिर सांख्यिकी सूचना होती है, ध्यान रखना, दो बातें ध्यान रखना। तो ईयर बुक के अंदर दो चीजें ध्यान रखना है कि ईयर बुक के अंदर एक तो हमेशा जो भी जो है सूचना होगी वो तो या तो तथ्यात्मक होगी या सांख्यिकी होगी या फिर संक्षिप्त होगी, ध्यान रखना। विवरणों का संक्षिप्त कार्य क्या कहलाता है दोस्तों? ईयर बुक कहलाता है। तो according to William Carter's year book is a concise work of fact and statistical detail related to particular year. उस विशेष वर्ष से संबंधित जितनी भी सूचना है वो सूचना फैक्ट होनी चाहिए और स्टैटिकल होनी चाहिए, वो हमेशा क्या कहलाती है? ईयर बुक कहलाती है। और ए एल ए शब्दावली के अनुसार, ए एल ए ग्लोसरी के अनुसार वर्णनात्मक या सांख्यिक रूप से, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखना। जब भी ईयर बुक की परिभाषा आ जाए, कहीं भी ईयर बुक की परिभाषा आ जाए तो दो वर्ड याद रख लेना, एक तो वर्णनात्मक और एक संख्यात्मक, ध्यान रखना। ये स्टैटिक वर्ड याद रखना, ध्यान रखना। जहां पर इंफॉर्मेशन स्टैटिकली, स्टैटिकली के रूप में दिया जाता है वो हमेशा ईयर बुक की परिभाषा होगी, ध्यान रखना। तो एल ए शब्दावली के अनुसार वर्णनात्मक या सांख्यिक रूप से वर्तमान सूचना का वार्षिक अंक जो कभी-कभी एक विशेष क्षेत्र तक ही सीमित होता है वो क्या कहलाता है दोस्तों? वार्षिकी कहलाता है दोस्तों। तो according to A L A glossary, an annual issue of descriptive और statistically current information sometimes confined to a specific area is called year book. इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको ईयर बुक कहा जाता है दोस्तों। तो कहने का मतलब ये है कि आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये ध्यान रखना है कि ईयर बुक को हमेशा ध्यान रखना है, वर्णनात्मक और संख्यात्मक सूचना देती है और तथ्यात्मक सूचना देती है, ध्यान रखना। और ये एक विशिष्ट क्षेत्र तक सीमित होती है, चाहे वो विशिष्ट क्षेत्र रा, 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 सॉरी, चाहे वो विशिष्ट क्षेत्र सामाजिक हो, चाहे आर्थिक ही हो, चाहे भी वो जो है दूसरा राजनीतिक हो। उसके बाद और हम पढ़ते हैं ईयर बुक के बारे में। वार्षिक पुस्तकें या ईयर बुक या वार्षिकी पिछले वर्ष के वर्णनात्मक और सांख्यिकी आंकड़ों का एक वार्षिक संग्रह होता है, ध्यान रखना। ईयर बुक जो होता है एक हमेशा ध्यान रखना है, दो ही चीज ध्यान रखना, वर्णनात्मक और सांख्यिकी आंकड़ों का एक संग्रह होता है। तो जब भी ईयर बुक की परिभाषा में दो वर्ड याद रखना है कि ईयर बुक हमेशा एक ऐसा कलेक्शन है जिसके अंदर हमेशा इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्टिव और जो है स्टैटिकल, जो स्टैटिकल डाटा के ऊपर रहता है। इसे सार संग्रह कहा जाता है क्योंकि ये एक विशाल विषय का संक्षिप्त रूप से व्यापक विवरण प्रदान करता है। तो year book is a annual compendium of descriptive and statistical, ये दो वर्ड याद रखना।
कि ईयर बुक एक वार्षिक कॉम्पेडियम है जो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिकल डाटा है ऑफ द पास्ट ईयर, पिछले साल का। It is called a compendium, इसे कॉम्पेंडियम कहा जाता है। कॉम्पेंडियम का मतलब होता है सार संग्रह, इसे सार संग्रह कहा जाता है बिकॉज क्योंकि it provides comprehensive account in a concise form of otherwise of a vast subject. इसे हमेशा वास्ट सब्जेक्ट के रूप में लिया जाता है। विशाल विषय का जो भी, जो भी विषय विशाल है लेकिन उस विषय की संक्षिप्त और तथ्यात्मक सूचना ही ईयर बुक में दी जाती है दोस्तों। वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, ईयर बुक का उपयोग रुझान जानने के लिए किया जाता है। रुझान का मतलब क्या होता है? ट्रेंड, ठीक है ना। तो ईयर बुक का प्रयोग कि भाई वर्तमान में कौन सा ट्रेंड चल रहा है, क्या ट्रेंड चल रहा है, उनके बारे में पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है भाई? जो है ईयर बुक का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वार्षिकियों को उनमें निहित जानकारी के आधार पर निम्नलिखित श्रेणियों में विभाजित किया गया है दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, जो ईयर बुक है इन ईयर बुक को भी अलग-अलग भागों में बांटा गया है। ये कई बार सवाल परीक्षा के अंदर पूछा जाता है, तो ध्यान रखना, year books are divided into the following categories on the basis of the information content in them. तो ईयर बुक को हमेशा अलग-अलग श्रेणियों में बांटा जाता है और अलग-अलग श्रेणियों में ध्यान रखना है अधिक जानकारी के आधार पर उनमें विभाजित किया जाता है। तो ईयर बुक को तीन भागों में बांटा गया। पहला है जनरल ईयर बुक, जिसको हिंदी में कहते हैं सामाजिक वार्षिकी। पहला भाग कौन सा दोस्तों? सामाजिक वार्षिकी हो गया। दूसरा ध्यान रखना है सब्जेक्ट ईयर बुक, जिसे हम कहते हैं विषय वार्षिकी कहते हैं। और तीसरा जो होता है ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक, जिसे हम कहते हैं संगठनात्मक वार्षिकी। तो ध्यान रखना है ईयर बुक कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? तो वार्षिकी ध्यान रखना है तीन प्रकार की होती है, ठीक है। और एक कई बार ये भी सवाल पूछा जाता है कि ईयर बुक को और किस नाम से जाना जाता है, तो वार्षिकी को एनुअल्स के रूप में भी जाना जाता है। तो year book also known as annuals, ध्यान रखना एनुअल, ठीक है ना भाई। तो ईयर बुक को ध्यान रखना है एनुअल्स के रूप में भी जाना जाता है। इसको ईयर बुक का अन्य नाम एनुअल्स भी है दोस्तों, ठीक है। तो वार्षिकी के तीन प्रकार हैं, ईयर बुक तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला प्रकार हम पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों जनरल ईयर बुक, जिसे हिंदी में कहते हैं सामान्य वार्षिकी। अब सामान्य वार्षिकी के अंदर क्या होता है कि सामान्य वार्षिकी वे पुस्तकें होती हैं जिनमें सभी विषयों की संक्षिप्त जानकारी तथा आवश्यक सांख्यिकी आंकड़े उपलब्ध होते हैं। इन्हें आगे भौगोलिक आधार पर विभाजित किया जाता है। तो ध्यान रखना, एक चीज क्लियर हो गई आपके ईयर, ईयर बुक के हिसाब से। जब भी ईयर बुक की परिभाषा आती है तो एक चीज हमेशा ध्यान रखना है कि ईयर बुक वह ईयर बुक एक संदर्भ पुस्तक है जहां पर हमेशा किसी विषय की जो है क्या कह सकते हैं फैक्चुअल चीजें या फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी कह सकते हैं, जहां पर आपको संक्षिप्त जानकारी, ब्रीफ इंफॉर्मेशन और जो है स्टैटिकल डाटा उपलब्ध कराए जाते हैं। तो YEAR BOOK में हमेशा ध्यान रखना, एक तो ब्रीफ इंफॉर्मेशन होगी, हमेशा संक्षिप्त जानकारी होगी किसी विषय के ऊपर, और स्टैटिकल डेटा और उस विषय के जो संबंधित जो सांख्यिक आंकड़े हैं वो उनकी जानकारी हमेशा YEAR BOOK में होती है। एग्जाम, एग्जाम्पल के तौर पर इंटरनेशनल YEAR BOOK और दूसरा नेशनल YEAR BOOK, ये बिल्कुल जनरल, जनरल YEAR BOOK के उदाहरण है दोस्तों। तो general year books are those books in which brief information on all subjects, सभी विषय के ऊपर क्या होगा, संक्षिप्त जानकारी होगी। YEAR BOOK में, YEAR BOOK के अंदर ध्यान रखना बहुत सारे विषयों की सूचना होती है। तो YEAR BOOK के अंदर सूचना चाहे वो राजनीतिक क्षेत्र की हो, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र की हो, चाहे वो सामाजिक क्षेत्र की हो, लेकिन बहुत सारे विषय होंगे, लेकिन उन विषयों की संक्षिप्त जानकारी होगी और दूसरा जो है स्टैटिकल डाटा में ही उपलब्ध होगी वहां की जानकारी, ध्यान रखना। And necessary statistical data are available, these are divided on geographical basis, और उनको आगे भौगोलिक आधार पर बांटा जाता है। और जनरल YEAR BOOK के ये दो उदाहरण हैं, एक है इंटरनेशनल YEAR BOOK और दूसरा है नेशनल YEAR BOOK। दूसरा है दोस्तों आपके subject YEAR BOOK। Subject YEAR BOOK को हिंदी में कहते हैं विषयगत वार्षिकी। क्या कहते हैं? विषयगत वार्षिकी। विषयगत वार्षिकी वे पुस्तकें हैं जिनमें किसी विषय या विषय के समूह के बारे में सूचना उपलब्ध होती है। नाम से ही है भाई कि सब्जेक्ट YEAR BOOK। तो सब्जेक्ट YEAR BOOK में इंफॉर्मेशन हमेशा या तो उस सब्जेक्ट से होगी या उस सब्जेक्ट के ग्रुप के बारे में सूचना उपलब्ध होती है। ये ग्रंथ उस विषय में घटित प्रमुख घटनाओं, प्रयुक्त विशेषज्ञों के योगदान आदि के बारे में पूरी सूचना देते हैं। तो जिस घटना, जो घटना घटित हुई है उस घटना से जुड़े उस व्यक्ति के बारे में भी इसमें जानकारी दी जाती है दोस्तों। तो subject year books are those books in which information about a subject और a group of subjects is available. These texts give a complete information about the major events that happened in that subject, the contribution of the experts used, etc. ध्यान रखना। तो अब सब्जेक्ट YEAR BOOK के उदाहरण क्या है? पहला उदाहरण है एजुकेशन YEAR BOOK। तो एजुकेशन क्या है दोस्तों? ये एजुकेशन आपके क्या है? सब्जेक्ट है। क्या है दोस्तों? सब्जेक्ट है। दूसरा स्टैटिकल YEAR BOOK। तो स्टैटिकल YEAR BOOK, स्टैटिकल भी क्या है? सब्जेक्ट है। तो ये कब आया था? ये आया था एजुकेशन, एजुकेशन YEAR BOOK उन्नीस सौ बहत्तर में, मैकमिलन के द्वारा इसको शुरू किया गया। स्टैटिकल YEAR BOOK उन्नीस सौ चौंसठ से शुरू हुआ और किसके द्वारा भाई? यूनेस्को के द्वारा शुरू किया गया था।
ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं तीसरा ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक। तो ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक को हिंदी में कहते हैं संगठनों की वार्षिकी। क्या कहते हैं दोस्तों? संगठनों की वार्षिकी। तो संगठनों की वार्षिकी ऐसी पुस्तकें हैं जो संगठनों के बारे में, ध्यान रखना भाई। ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक के अंदर क्या हो गया? तो ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक के अंदर ध्यान रखना, ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक का मतलब होता है संगठन वार्षिकी। तो ऑब्वियसली इसमें जो सूचना किसके बारे में होगी दोस्तों? संगठनों के बारे में संक्षिप्त और समय पर जानकारी प्रदान करती है। जैसे संगठन का संक्षिप्त इतिहास है, उद्देश्य है, गतिविधियां हैं, नई गतिविधियां आदि। तो ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक के अंदर हमेशा जो इंफॉर्मेशन है अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन के बारे में होगी, उनका हिस्ट्री है और भी अन्य जो चीज़ें हैं उनकी जानकारी हमेशा होती है। Year books of organizational are books that provide brief and timely information about organization, such as brief and history of the organization, objectives, activities and new activities. तो तीसरा जो ईयर बुक का प्रकार है वो है ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक जिसे कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर year book of the United Nation जो कब शुरू हुआ था? 1947 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा। और कहाँ से ये पब्लिश होता है? ये पब्लिश होता है आपके, ध्यान रखना है, न्यूयॉर्क से, ठीक है ना भाई। तो ये ध्यान रखना है, ये year book of the United Nation, तो ये उदाहरण किसका है? ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक का। दूसरा है ये ईयर बुक ऑफ कॉमनवेल्थ। तो ईयर बुक ऑफ कॉमनवेल्थ कहाँ से पब्लिश होता है? लंदन से। किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? एच एम एस ओ के द्वारा। कब से पब्लिश किया जा रहा है? 1967 से। और बिल्कुल ये क्या है दोस्तों? एनुअल है। तो ये जो एग्जाम्पल है ये आपके ऑर्गेनाइजेशनल ईयर बुक के उदाहरण है। अब हम वो बहुत, अब हम पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट ईयर बुक, जहां से परीक्षा के अंदर सवाल बनता है और हमेशा उनके बारे में एक सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है दोस्तों। तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ईयर बुक का। तो पहला जो ईयर बुक है वो है आपके Europa world year book, very important है, ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो Europa year world year book जो है ये यूरोपा पब्लिकेशन के द्वारा कहाँ से प्रकाशित होता है दोस्तों? लंदन से प्रकाशित होता है। और इसका प्रकाशन कब से शुरू हुआ है भाई? 1926 से। और इनकी फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है अवधि, और इनकी अवधि क्या है दोस्तों? वार्षिकी है। तो यूरोपा वर्ल्ड ईयर बुक जो है यूरोपा पब्लिकेशन के द्वारा जो है इसको पब्लिश किया जाता है, लंदन से किया जाता है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, स्टेटमेंट Year book, very important, ध्यान रखना। तो ध्यान रखना है, इस ईयर बुक में ध्यान रखना है या इस वार्षिक में हमेशा जो जो भी इंटरनेशनल जो प्राइम मिनिस्टर है या राष्ट्रपति है उनके बारे में जो जानकारी जो है इसमें जो है स्टेटमेंट ईयर बुक में दी जाती है। तो ध्यान रखना है स्टेटमेंट्स ईयर बुक कहाँ से प्रकाशित होता है? ये स्टेटमेंट्स ईयर बुक लंदन से प्रकाशित होता है, वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा, स्टेटमेंट्स ईयर को किसके द्वारा पब्लिश किया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट है, पालग्रेव मैकमिलन के द्वारा। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पालग्रेव मैकमिलन के द्वारा इसको पब्लिश किया गया था। इसका पब्लिकेशन कब से शुरू हुआ था? 1861 में। और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है दोस्तों? एनुअल इसकी फ्रीक्वेंसी है, ध्यान रखना। तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि statements year book published from, तो स्टेटमेंट्स ईयर बुक जहां पर बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दी जाती है इंटरनेशनल लेवल के जो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हैं उनकी जीवनी के बारे में या उनके बारे में जानना है तो ये सब स्टेटमेंट ईयर बुक में होता है। तो इनका पब्लिकेशन लंदन से <coughs> किसके द्वारा पब्लिश किया गया है? पालग्रेव मैकमिलन के द्वारा। कब से पब्लिश किया जा रहा है? अठारह चौसठ से पब्लिश किया जा रहा है दोस्तों। और ये तीसरा इंडिया का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों इंडिया का, कि इंडिया ए रेफरेंस एनुअल। तो ध्यान रखना, सीधा सवाल बनेगा कि इंडिया ए रेफरेंस एनुअल क्या है, तो आपको ध्यान रखना है इंडिया ए रेफरेंस एनुअल एक ईयर बुक होता है। क्या होता है दोस्तों? ईयर बुक होता है, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, वार्षिकी होती है। इसका जो पब्लिकेशन है वो कहाँ से शुरू होता है? नई दिल्ली से। और पब्लिश किया जाता है आपके publication division ministry of information and broadcasting government of India Delhi से। और इसका पब्लिकेशन शुरू होता है उन्नीस सौ तिरपन से। ये विभिन्न क्षेत्रों में देश की प्रगति का एक व्यापक विवरण है, ध्यान रखना। तो इंडिया रेफरेंस में क्या है? It is a comprehensive digest of the country's progress in different field. ये अलग-अलग या विभिन्न क्षेत्रों में देश की प्रगति का एक व्यापक विवरण है दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों। उसके बाद the annual register a record of world events, very important दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। The annual register a record world event, ये कहाँ से पब्लिकेशन होता है? इसका पब्लिकेशन होता है लंदन से। कहाँ से होता है दोस्तों? लंदन से। इसको पब्लिश किया गया है भाई लॉन्गमैन के द्वारा। और कहाँ से प्रकाशित होता है? ये सत्रह सौ अट्ठावन से प्रकाशित होता है। और इसका फ्रीक्वेंसी क्या है दोस्तों? ये आपका एनुअल है। क्या है दोस्तों? एनुअल है, ध्यान रखना। तो ये चारों जो एग्जाम्पल है ईयर बुक के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सवाल हमेशा यही से ही बनता है दोस्तों।
जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाए। आप आज ये टॉपिक YEAR BOOK जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, जब इसका आप एक बार नोट्स बनाओगे, नोट्स बनाने के बाद लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे, तब आपको संपूर्ण YEAR BOOK के बारे में आपको पता चल जाएगा भाई YEAR BOOK क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या होती है, इसमें किस प्रकार की जानकारी होती है, ये कितने प्रकार का होता है, कौन सा YEAR BOOK कहाँ से छपता है, कौन सा इंपॉर्टेंट YEAR BOOK है, तमाम सारी जो इन्फॉर्मेशन है। जब आप इस टॉपिक का एक बार अपने रजिस्टर में नोट्स बनाइए, तब उसके बाद आप जब दूसरी बार पढ़ोगे तो पढ़ने का एक अलग ही मजा आएगा। दोस्तों, हम आप लोगों के लिए अच्छा सा अच्छा कंटेंट दे रहे हैं। मेरे अलावा मेरे अलावा चार लोग जो हैं आपके लिए अच्छा सा कंटेंट लेकर आ रहे हैं और वो भी हम बाईलिंगुअल पढ़ा रहे हैं। ऑनलाइन स्कूल इंडिया एक ऐसा चैनल है आपके सामने जहां पर पूरा कंटेंट बाईलिंगुअल पढ़ाया जा रहा है, चाहे थ्योरी भी हो, चाहे हम क्या कह सकते हैं भाई टेस्ट भी हो। हम आपको टॉपिक बाय टेस्ट भी दे रहे हैं, यूनिट बाय टेस्ट भी दे रहे हैं और जल्द हम पार्ट बाय टेस्ट भी शुरू कर देंगे। दोस्तों, मैं ये चाहता हूं कि आप लोग जो है बढ़िया सा नोट्स बनाइए, क्योंकि जब तक सिलेबस के हिसाब से एक एक टॉपिक क्लियर नहीं होगा तब तक आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। जब एक एक टॉपिक क्लियर होगा तो LIBRARY SCIENCE धीरे धीरे अपने आप आपके दिमाग में सेट हो जाएगी दोस्तों। क्योंकि दोस्तों मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि आपको कि शॉर्टकट कोई सफलता का रास्ता नहीं हो सकता है। बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं सर दूसरे कोचिंग वाले पीडीएफ देते हैं, आप पीडीएफ क्यों नहीं देते हो? तो मैं उन लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि दूसरे लोगों की तरह मैं आप आंखों को, आपकी आंखों में धूल नहीं धोकना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मैंने कितनी मेहनत की है। जब मैं लाइब्रेरी, librarian बनने की तैयारी कर रहा था, मैंने केवीएस का इंटरव्यू भी दिया, अहमदाबाद हाई कोर्ट का भी इंटरव्यू दिया, एम्स रिटर्न निकाला, एनवीएस का भी दो गुना में हुआ था मेरा। तो कहने का फिर राजस्थान में टॉप रैंक से मेरा हो गया। तो कहने का मतलब फाइनली मैं राजस्थान गवर्नमेंट स्कूल में जो है librarian के रूप में काम कर रहा हूँ। तो मुझे पता है कि मैंने कैसे तैयारी की। हालांकि उस समय मुझे किसी प्रकार का गाइड करने वाला कोई व्यक्ति नहीं था, उस समय इतने सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी नहीं थे, लेकिन फिर भी मैंने सेल्फ स्टडी किया। तो मैंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया, चार साल स्ट्रगल किया। मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोग उतना स्ट्रगल करें, हम आपको लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाएं, ताकि आपको क्या है कि जो है कंटेंट आपको अगर मिल जाता है तो आपको केवल सिर्फ याद करना और टेस्ट देना से होता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवीजन में समय बिताओगे और ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करोगे, इससे LIBRARY SCIENCE आपके दिमाग में, दिलो दिमाग में बैठ जाएगी। और आने वाले चार से छः महीने के बाद, क्योंकि librarian बनने के लिए कम से कम मिनिमम चार महीने, मैक्सिमम छः महीने अगर आपको तैयारी करनी पड़ेगी। अगर आप चार से छः महीने अगर आप तैयारी करते हो तो मेरे से लिख के ले लो, आपका आने वाला कोई भी librarian कंपटीशन में आप librarian बन जाओगे, ये मैं आपको सौ परसेंट गारंटी देता हूँ। लेकिन इसके लिए आपको नोट्स ही बनाना होगा।
सफलता के तीन आधार हैं कि आपको रेगुलर नोट्स बनाइए। मैं बार बार नोट्स बनाने के लिए क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि ज़िंदगी में एक बार ही नोट्स बनाना है। एक टॉपिक का नोट्स बनाया, एक पेपर खाली छोड़ दीजिए। अगर कहीं आपको नया कुछ कंटेंट मिले उस टॉपिक से संबंधित, आप आराम से ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि नोट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको ऐसा कंटेंट दे रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि इतना बड़ा सिलेबस है और कंटेंट इकट्ठा करने में टाइम लगता है दोस्तों। हम आपके लिए समय बचा रहे हैं, आपको अलग अलग जगह से आपको एक ही जगह पर कंटेंट दे रहे हैं ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो सके दोस्तों। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ठीक है ना। पहला सवाल ये है कि इंडिया ए रेफरेंस एनुअल, ये इंडिया ए रेफरेंस एनुअल क्या है दोस्तों? ये भारत की ईयर बुक है, एक वार्षिकी है, इसको पब्लिश किया जाता है। ये जेके एस एस बी में आया था। इसको किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है दोस्तों? इसको पब्लिश किया जाता है पब्लिकेशन डिवीजन। किसके द्वारा दोस्तों? पब्लिकेशन डिवीजन के द्वारा इसको पब्लिश किया जाता है दोस्तों। अभी हमने पढ़ा था, ये रहा देखिए, ये रहा, ठीक है ना दोस्तों। ये चीज ध्यान रखना, इसको पब्लिकेशन डिवीजन से इसको पब्लिश किया जाता है दोस्तों, ठीक है ना भाई। तो इसे पब्लिकेशन डिवीजन मतलब जो है प्रकाशन विभाग दिल्ली से इसको प्रकाशित किया जाता है दोस्तों, ठीक है। दूसरा सवाल है UGC NET 2013 के अंदर आया था कि information on prime minister of Bangladesh, Bangladesh के प्रधानमंत्री के बारे में जानकारी कहाँ से प्राप्त की जा सकती है? तो बांग्लादेश के बारे बांग्लादेश के बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के बारे में जो जानकारी है वो जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी? स्टेट मीन्स ईयर बुक में। कहाँ से दोस्तों? स्टेट मैन्स ईयर बुक के बारे, state man state man's year book से आपको जानकारी मिलती है दोस्तों। कहाँ से मिलती है दोस्तों? स्टेट मैन्स ईयर बुक से जानकारी मिलेगी दोस्तों, ठीक है। उसके बाद है स्टेटमैन ईयर बुक कहाँ से प्रकाशित होती है? तो आपको पता होना चाहिए स्टेटमैन्स ईयर बुक जो है वो कहाँ से प्रकाशित होती है दोस्तों? लंदन से प्रकाशित होती है। कहाँ से प्रकाशित होती है दोस्तों? लंदन से प्रकाशित होती है दोस्तों, ठीक है। कि निम्नलिखित में से कौन सा सांख्यिकी का एक तैयार संदर्भ स्रोत है? Which of the following is a ready reference source of statistics? Very important question है दोस्तों, ऑफ स्टैटिस्टिक्स। तो जब मैंने कहा था ना आपको ऐसा संदर्भ स्रोत जहां पर सूचना स्टैटिक्स स्टैटिकल डाटा में दी जाती है, तो स्टैटिकल डाटा में सूचना किस में दी जाती है? वो दी जाती है ईयर बुक में। क्या किस में दी जाती है भाई? ईयर बुक में दी जाती है, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? वार्षिकी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? वार्षिकी कहते हैं दोस्तों।
ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि स्टेटमेंट्स ईयर बुक का पब्लिकेशन कब से शुरू हुआ था। तो स्टेटमेंट्स ईयर बुक का पब्लिकेशन शुरू हुआ था अठारह से। कब से शुरू हुआ था दोस्तों? अठारह से। ये देखिए, वर्णनात्मक और या सांख्यिकी रूप से वर्तमान जानकारी की वार्षिक मात्रा जो कभी-कभी विशेष क्षेत्र तक सीमित होती है। मैंने क्या कहा था, जिस संदर्भ स्रोत में सूचना सांख्यिकी रूप से और वर्णनात्मक रूप से, अंग्रेजी में दो वर्ड है, एक तो है डिस्क्रिप्टिव और दूसरा जो है स्टेटिकल, वो हमेशा किसकी परिभाषा हो सकती है, वो परिभाषा है ध्यान रखना ईयर बुक की। किसकी है दोस्तों? ईयर बुक की परिभाषा है दोस्तों। इंडिया रेफरेंस एनुअल, ये क्या एम पी हाई कोर्ट के अंदर आया था। इंडिया रेफरेंस एनुअल क्या है दोस्तों? ये एक ईयर बुक है। क्या है दोस्तों? ये एक वार्षिकी है। क्या है? वार्षिकी है दोस्तों। श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम इसमें पाया जा सकता है, ध्यान रखना। तो श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम क्या है दोस्तों? तो श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम है जो, सॉरी, श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम किसमें आप ढूंढ सकते हो? तो वो ढूंढ सकते हो आप, ध्यान रखना है स्टेटमेंट्स ईयर बुक में। कहाँ ढूंढ सकते हो दोस्तों? स्टेटमेंट्स ईयर बुक में आप इसका नाम ढूंढ सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो जो भी विद्यार्थी UGC NET सेट की तैयारी हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया प्लेटफॉर्म से करना चाहते हैं, उन सभी को मैं बताना चाहता हूं कि हमने हमारे ऐप पर UGC एनटीए नेट और सेट का सिलेबस शुरू कर दिया है और करीबन हमने 50% से ज़्यादा कोर्स करा भी दिया है। उम्मीद है कि आपके 10 दिसंबर से पहले पहले हम UGC एनटीए नेट का पहला पेपर और दूसरा पेपर दोनों का हम आपको जो है करवा देंगे और टॉपिक वाइज टेस्ट भी दे रहे हैं और यूनिट वाइज टेस्ट भी दे रहे हैं। और पुराने जितने भी पेपर हैं एनटीए नेट के 1990 से लगा कर 2022 तक, वो सारे तमाम पेपर आपको जो है हमारे इसमें वो प्रोवाइड करवा देंगे दोस्तों। जो विद्यार्थी UGC NET की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं आपको दो बातें स्पष्ट करना चाहता हूँ। जो भी हमारा यहाँ से पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको दो बातें स्पष्ट करना चाहता हूँ ताकि आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रहे। पहली बात तो ये जो हमारा जो कंप्लीट कोर्स है, ध्यान रखना इधर, ठीक है ना दोस्तों, ये जो हमारा जो कंप्लीट कोर्स है ना, ये कंप्लीट जो कोर्स है वो हमारा ध्यान रखना है रिकॉर्डेड फॉर्म में होगा। किसमें होगा दोस्तों? रिकॉर्डेड क्लास में होगा, ध्यान रखना, ठीक है। ये जो हमारा कंप्लीट कोर्स है वो आपको रिकॉर्डेड क्लास में होगा, कोई भी लाइव क्लास नहीं होगी, क्योंकि ध्यान रखना है कि इतना बड़ा इतना बड़ा कोर्स कभी लाइव पढ़ाया नहीं जा सकता है। अगर कोई कहता है कि मैं लाइव पढ़ाता हूँ तो मुझे लगता है वो आप लोगों से झूठ बोल रहा है और आपके आंखों में धूल झोंकने का काम कर रहा है, क्योंकि इतना बड़ा कोर्स कभी भी लाइव पढ़ाया नहीं जा सकता है। दूसरा ध्यान रखना है कि हमारे इसके अंदर जो कंटेंट है, ठीक है ना, कंटेंट का मतलब जो इसके अंदर जो पीडीएफ है वो बायलिंगुअल कोर्स है, वो पीडीएफ कभी भी ध्यान रखना डाउनलोड नहीं होगी, ध्यान रखना।
नो डाउनलोड पीडीएफ ना तो आप डाउनलोड कर सकते हो, ना प्रिंट आउट निकाल सकते हो, ठीक है ना? क्योंकि ये आपको मैं स्पष्ट रूप से कह रहा हूँ, ना तो पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे, ना आप प्रिंट आउट निकाल पाएंगे। आपको हैंड रिटन नोट्स आपको बनाने पड़ेंगे, क्योंकि जो विद्यार्थी हैंड रिटन नोट्स नहीं बना सकता है, मुझे नहीं लगता है कि वो आने वाले समय में librarian बन पाएगा। जब वो लिख ही नहीं सकता है, जिसको लिखने में समस्या आ रही है, लिखने में वो लिखने में बहाना बना रहा है, तो मुझे लगता है कि उसको librarian की तैयारी करनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब वो लिख ही नहीं सकता है तो library science उसको याद नहीं हो सकती है दोस्तों। तो जो भी है, जो मैंने स्ट्रगल किया, जो बहुत सारी चीज़ें सीखी मैंने, वो आ, जो है आपको मैं मार्गदर्शन के रूप में दे रहा हूँ। और मेरा हमारा ऑनलाइन स्कूल इंडिया के टैगलाइन है कि हमारा मार्गदर्शन मेहनत तो आखिरकार आपकी ही रहेगी, तभी आपकी सफलता मिलेगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो ये दो बातें जो मैंने आपको बता दी है। और जो विद्यार्थी हमारे से जुड़ना चाहते हैं, आप UGC NTA NET का आप सिलेबस निकालिए। सिलेबस निकालने के बाद आप हमारे ऐप के अंदर जाइए और देखिए कि सिलेबस के हिसाब से हमारा कंटेंट है या नहीं है। ओके दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद।